नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका my kisan dost पर। मेरा नाम है yash jat और किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में जो किसान भाई कपास की खेती करते हैं उनके लिए महत्वपूर्ण जानकारी लेके आया हूं। किसान भाइयों, आप मेरे हाथ में एक बुक देख रहे हैं जिसका नाम है नरमा आशाओं का सफ़ेद ढेर। यह जो किताब है कपास के बारे में संपूर्ण जानकारी इसके अंदर आपको मिल जाती है और इसे लिखने वाले कोई बड़े लेखक नहीं है, हमारे किसान भाई परगट सिंह जी है, जिनसे मेरी मुलाकात सन 2018 में 7 जुलाई के दिन हुई। मैं 2018 में पंजाब के काफ़ी सारे किसानों से मिला, तब प्रगट भाई से मेरी मुलाकात हुई। प्रगट भाई एक यूट्यूबर भी है और किसान भाइयों के लिए लगातार काम करते आ रहे हैं। 2018 से मैं इनको जान रहा हूं और जब मैं इनसे मुलाकात की तब ये अपने खेतों में थे, खेतों में अपना काम कर रहे थे और उस दिन पूरा समय इन्होंने मुझे दिया और हमने खेती बाड़ी और किसानों की हालत पर काफ़ी कुछ हमने चर्चाएँ की और चर्चाओं से मुझे लगा कि प्रगट भाई किसानों के प्रति पूरे समर्पित हैं, किसान भाई कैसे उन्नति करें उसके लिए लगातार सोचते रहते थे और वो उस समय कुछ बुक में भी एंट्री करते रहते थे। लगातार जो जो चीज़ें उनको अच्छी लगती थी वो हमेशा नोट करते रहते थे। तो उन्होंने अपने अनुभव को इस किताब के अंदर उतारा है और यह जो किताब है कपास की खेती यानी कि नरमा की जो खेती करते हैं उनके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण किताब उन्होंने लिखी है। और एक किसान के बेटे ने किस तरीके से खेती को हम खेती करके अच्छा उत्पादन ले सकें और किस तरीके से पैदावार बढ़ा सकें उसके बारे में इसमें संपूर्ण ज्ञान दिया गया है। इस बुक के अंदर शुरुआत से लगाकर अंत तक कपास की खेती के बारे में डिटेल से छोटी-छोटी चीज़ों को भी बताया गया है। किस तरीके से खेत तैयार करना चाहिए, कौन से बीजों का चयन करना चाहिए, बुआई के कौन-कौन से तरीके होते हैं, फसल पर कौन-कौन से रोग आते हैं, कब कब पोषक तत्व देने चाहिए, कितनी बार सिंचाई करना चाहिए, तापमान अगर बढ़ जाता है तो अब क्या करना चाहिए। और साथ ही इस किताब के अंदर खेती के बारे में तो बताया है, लेकिन मिट्टी को कैसे उपजाऊ रखना ये बहुत ही अच्छी तरीके से समझाया गया है। तो ये सिर्फ उत्पादन बढ़ाने को ही लेकर नहीं है, किस तरीके से आप अपनी मिट्टी को स्वस्थ रखकर अच्छी फसल ले सकते हैं, कैसे रोगों से आप कर सकते हैं। और इसके अंदर सबसे अच्छी बात है कि आप कम खर्च में कैसे अधिक उत्पादन ले सकते हैं, देसी नुस्खे क्या है जिनका उपयोग कर आप कपास की खेती को बेहतर कर सकते हैं। यानी कि इसके अंदर सारे कीटों रोग के बारे में यानी कि ए टू जेड जानकारी आपको कपास की खेती के बारे में देते हैं। यदि आप इस बुक को एक बार पढ़ लेते हैं तो कपास की खेती में आने वाली सारी समस्याओं का आप निदान कर सकते हैं। और यह जो बुक है आपको Panjabi में और हिंदी में बड़ी ही आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। ऑनलाइन इसे आप खरीदना चाहते हैं तो अमेजन से आप खरीद सकते हैं, जिसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। और मैं आप सभी से निवेदन करूंगा कि इस किताब को एक बार ज़रूर खरीदें यदि आप कपास की खेती करते हैं तो। और साथ ही किसान भाई का सपोर्ट करें। प्रगट भाई एक किसान पुत्र है, किसान के बेटे हैं और किसानों के लिए काम करते हैं। तो एक बार इस किताब को मंगवा कर उनका सपोर्ट ज़रूर करिए, उनका हौसला बढ़ाइए ताकि वो आने वाले समय में किसान भाइयों के लिए और बेहतर काम करें। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, वहां जाके इस बुक को ज़रूर मंगवाइए। आज के लिए इतना ही, जल्दी मुलाकात करेंगे एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में। तब तक के लिए जय भारत, जय किसान।